सोनिया गांधी ने मनरेगा के बहाने मोधी सरकार पानिश्वाना साधा सोनिया गांधी ने कहा कि ये राश्वे आपदा करतमय है राजनीती का नहीं और इसलिए मनरेगा का इस्तमाल ज्यादा से ज्यादा लोगों तक मदद पहुचाने के लिए किया जाए सोनिया गांधी ने कहा कि मौझूद केंद्रे सरकार के 6 साल और उससे पहले भी लगातार मनरेगा की उप्योगिता साबित हुई है सोनिया गांधी ने कहा कि मोझी सरकार ने इसकी आलोचना की इसे कमजोर करने की कोशिश की लेकिन अंत में मनरेगा की उप्योगिता और इसकी सर्थक्ता को स्विकार ना पड़ा और आज हर व्यक्ति को गर्व है कि UPS सरकार ने इसे लागू किया तो सोनिया गांधी का सरकार पर ये निशाना जहाँ पर उन्होंने कहा कि मनरेगा को जिस तरीके से कॉंग्रेस ने इसके स्थापना की उसका फाइदा हर तपके को मिले कॉंग्रेस सरकार द्वारा स्थापित की गई सारवजनिक वितरण प्रडाली के साथ-साथ मनरेगा सबसे गरीब और कमजोर नागरिकों को गरीपी और भूग से बचाने के लिए अत्यन कार कर है खास्तोर से कोरोना महमारी के संकर्ष को देखते हुए इस दौर में और ज्यादा प्रासंगिक है रमन भी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं रमन सुनिया गांधी सरकार पर भी निशाना साथ रही है लेकि सुनिया गांधी अक्तर अखवारों में एडिटोरियल लिखती लिखती नहीं है लेकिन यह ऐसा मौका है जब इस मौके में उन्होंने अपनी पूरी बात विस्तार से लिखी है चुकि मन्रेगा जब यूके सरकार के दोरान लागू किया था उस सुनिया गांधी का अपना पूर्जेक था सुनिया गांधी की अपनी सूर्स की और इसको इंप्लिमेंट उस वक्त की वन्मोवन सिंग सरकार में किया और इसका फाइदा काफी ज़्यादा मिला और कहा जाता है कि यू के टू की सरकार जब आई ती तब मंदेगा की सफल अभ्यान के तहप ही कफी सफलता के चलते ही आई ती लेकिन नरे देमोदी की सरकार बनने के बाद शंसत सत्र के तौनाल संसतने भाशन देते हुए उन्होंने मंदेगा के उपर कई सवाल उठाए इसे में विप्रत्ती का समय और सरकार को भी बात का एचосьास के सहत मद्स वो मजदूरों को मलद वया करा सकते हैं, उनसे काम भी ले सकते हैं, उनसे काम में पैसा भी चानसफर कर सकते हैं, और इसके बड़ी युजना या इसके अच्छी युजना और कोई नहीं हो सकती है।